वीडियो को। तो सभी का हमारे क्लास में वेलकम है। तो आज हमने किया है इकोलॉजी का क्विज अपने ग्रुप में। मेन ग्रुप में ऑन नहीं हो रहा था तो इस ग्रुप में ऑन किया गया है। तो एक एक क्वेश्चन को यहाँ पे मैं आपके सामने एक्सप्लेन करने वाला हूँ और आपसे मैं क्वेश्चन पूछ पूछते चलूँगा बीच बीच में एक आध दो, आप सब बताइएगा, ठीक है। तो चलो आपको मैं स्क्रीन शेयर कराता हूँ पहले ताकि आपको विजिबल हो सके। विंडो विंडो ठीक है, आपको दिख भी रहा होगा यहाँ पे अच्छे तरीके से दिख रहा है ना जी? स्क्रीन दिख रहा है आप सभी को? स्क्रीन दिख रहा है ना? ओके ओके। तो पहला क्वेश्चन है prime contaminant leading to cultural are accelerated eutrophication are. तो आप यूट्राफिकेशन के बारे में जानते हो, किसी भी लेक का, किसी भी तालाब का प्रोडक्टिविटी बढ़ जाना। अब वहाँ की प्रोडक्टिविटी कैसे बढ़ता, वहाँ पे देखो ना, नाइट्रेट और फास्फेट जो होता है, खेतों में आप यूरिया डाई पोटास देते हो तो वहाँ से रन आउट करके तालाब में बढ़ पहुँचता है। तालाब में क्या होता है, न्यूट्रिएंट की अधिकता होती है, जिसके वजह से क्या होता है, वहाँ पे एल्गी का ग्रोथ बहुत ज़्यादा होता है, एल्गल ब्लूम कहलाता है। तो एल्गल ब्लूम होने की वजह से ऑक्सीजन नहीं मिल पाता मछलियों को, मछलियाँ मर जाती है। तो इसका आंसर क्या होगा, फास्फेट एंड नाइट्रेट होगा, सल्फेट नहीं जी, फास्फेट एंड नाइट्रेट। ये बात आपको क्लियर है। अगला हमारा क्वेश्चन है, in aquatic food chain if water body having 0.003 part per billion of DDT, its maximum concentration can be observe in. देखो डीडीटी का यूज हम मच्छर को कंट्रोल करने में करते थे, पहले इसे यूएसए ने बैन लगाया था, फिर हमारे इंडिया में भी बैन हो गया ये। तो क्या होता है, एक फिनोमिना होता है बायोमैग्निफिकेशन। तो बायोमैग्निफिकेशन क्या होता है कि लोअर ट्रॉफिक लेवल में देखोगे तो इस केमिकल का कंसंट्रेशन कम रहेगा, लेकिन जैसे जैसे आपका ट्रॉफिक लेवल बढ़ता जाएगा वैसे वैसे आपका आ, उसका कंसंट्रेशन बढ़ता जाएगा। तो कह रहा है कि मैक्सिमम कंसंट्रेशन कहाँ पे रहेगा, देखो स्मॉल फिश में सबसे कम रहेगा, ठीक है, फिर लार्ज फिश में सॉरी सबसे कम रहेगा फाइटोप्लैंक्टन में, फाइटोप्लैंक्टन को स्मॉल फिश खाएंगे यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा, लार्ज फिश में थोड़ा सा और ज़्यादा। फिर जो मछलियाँ हैं, जिस मछलियों को पंछी खाते हैं, जैसे सीगल हो गया और कोई पंछी हो गया, तो उनके अंदर इस कंपाउंड का जैसे डीडीटी हो गया, इन सब का कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा मिलता है, बायोमैग्निफिकेशन। तो अब यहाँ पे क्या होगा, डीडीटी चला जाएगा उसके अंदर, तो उनके पंछियों के अंदर कैल्शियम मेटाबॉलिज्म इनहिबिट हो जाता है। तो कैल्शियम मेटाबॉलिज्म जैसे ही इनहिबिट होता है तो वहाँ पे क्या होता है, एग का सेल नहीं बन पाता, तो पंछियाँ जो अंडे देती हैं, बच्चा मैच्योर होने से पहले ही वो अंडा फूट जाता है, बच्चे नहीं निकल पाते। तो एक ऐसे नोवेल लिखने वाले थे, उनका नाम बता सकते हो जिन्होंने साइलेंट स्प्रिंग लिखा था?
तो उन्होंने बताया था कि भैया बसंत ऋतु आएगा लेकिन बाग में चहचहाने के लिए चिड़िया नहीं बचेंगी। ये क्वेश्चन आता है, the silent spring, Rachel Carson. Okay, Rachel Carson ने लिखा था, तो ये क्वेश्चन हो गया। इन अ पॉपुलेट पॉल्यूटेड लेक, अगर कोई लेक है वहां पे पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा है तो वहां पे क्या चीज़ रहेगा आपको पता है? वहां पे देखो बीओडी, बीओडी होता है the requirement of oxygen to the micro organism to degraded to degraded waste material in one litre water. मतलब कि यही बीओडी क्या होता है, ऑक्सीजन का वो अमाउंट जो बैक्टीरिया को चाहिए, माइक्रो ऑर्गेनिज्म को चाहिए कि एक लीटर पानी में जितना भी ऑर्गेनिक कंटेंट है उसको डिजॉल्व कर सके। तो जो पानी जितना ज़्यादा पॉल्यूटेड रहेगा वहाँ पे उतना ज़्यादा ऑर्गेनिक मैटर रहेगा, तो बैक्टीरिया को उतना ज़्यादा ऑक्सीजन का रिक्वायरमेंट होगा, तो बीओडी जो रहेगा उसका हाई रहेगा, ठीक है। और डीओ जो रहेगा उसका, डीओ का मतलब होता है डिजॉल्व ऑक्सीजन, तो डीओ कम रहेगा। अगर किसी भी वाटर का डीओ चार से ज़्यादा है तो वो वो पानी कैसा है, साफ है, ठीक है। और चार से कम होता है तो वो पानी क्या हो जाता है, पॉल्यूटेड हो जाता है। तो बीओडी, अच्छा ये बताओ केमिकल सीओडी और बीओडी में कौन ज़्यादा होता है, बस ऐसे बताओ, सीओडी और बीओडी किसका मान ज़्यादा होता है, सीओडी का या बीओडी का, केमिकल ऑक्सीजन डिमांड या बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड, बताओ। सीओडी का मान ज़्यादा होता है, सीओडी की वैल्यू ज़्यादा होती है, क्योंकि देखो बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड में तो हम ऐसे चीज़ों को डाइजेस्ट करा रहे हैं जो कि बायोडिग्रेडेबल है, लेकिन केमिकल ऑक्सीजन डिमांड में नॉन बायोडिग्रेडेबल के लिए भी होता है। तो सीओडी का मान मतलब याद रख लेना, COD is higher than BOD, ठीक है। चलो आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। Integrated organic farm has been adopted in India भाई, तो ये थे रमेश चंद्र डागर। तो ये खेती करते थे, खेती करने के साथ साथ बी का बी कल्चर करते थे ऐसे करके। तो ये रमेश चंद्र डागर है जो सोनीपत हरियाणा करके, हरियाणा के सोनीपत जगह से थे, तो रमेश चंद्र डागर, ठीक है। अमृता देवी बिश्नोई के बारे में आप जानते ही हैं, ठीक है। नहीं नहीं, चिपको मूवमेंट से रिलेटेड नहीं है। चिपको मूवमेंट से कौन रिलेटेड है? चिपको मूवमेंट, चिपको मूवमेंट से कौन रिलेटेड है? हाँ, बीओडी को हम केमिकल और बायोलॉजिकल बोलते हैं, सीओडी अलग चीज होता है। सुंदरलाल बहुगुणा, ठीक है भाई। अगला क्वेश्चन है कि recognising the deleterious effect of ozone depletion and international treaty known as. तो भैया जानते हो ओजोन जो लेयर होता है हमारा स्ट्रेटोस्फीयर में होता है, जो सूरज से आने वाली जो हानिकारक रेडिएशन है जो हमें कैंसर कॉज कराते हैं उनको रोकने के लिए होता है। तो अभी इतना ज़्यादा एसी, कूलर, फ्रिज, हवाई जहाज, जेट सब यूज करने से तो क्या होता है, ओजोन लेयर को डिप्लीट करने वाले सब्सटेंस रिलीज होते हैं। तो कनाडा में एक प्रोटोकॉल साइन किया गया जिसका नाम था मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, जिससे कि ओजोन डिप्लीटिंग सबस्टेंस को कम से कम रिलीज करने के लिए कहा गया। और क्योटो प्रोटोकॉल था अपना ग्रीन हाउस गैस के लिए। अर्थ समिट जो हुआ था ये उन्नीस सौ बानवे Rio de Janeiro sustainable development के लिए। कोई बता सकता है कि आप क्या समझते हो सस्टेनेबल डेवलपमेंट के बारे में? क्या होता है sustainable development? Anyone? Sustainable development क्या होता है? किसी भी रिसोर्सेस को इस तरह यूटिलाइज करना कि हमारे नेचर को कम से कम डैमेज हो और वो रिसोर्सेस ख़त्म ना हो जाए, हमारे फ्यूचर जनरेशन के लिए बचा के रखा जाए। ठीक है। हाँ, इंस्टाग्राम पे आप रील देखते होंगे तो बहुत लोग रील डालते हैं, जैसे छोटे-छोटे बच्चे रील बनाते हैं ना, तो आप कमेंट सेक्शन में पढ़ोगे कि क्या हम इन्हीं के लिए अपने धरती माता को बचा रहे हैं, क्या इन्हीं के लिए हम पेड़ लगा रहे हैं, ऐसा देखा होगा आपने, है ना। सस्टेनेबल डेवलपमेंट। आगे चलते हैं। Which of the following is correct? तो इसमें से करेक्ट, करेक्ट कौन है? C F C is discharge in the lower part of atmosphere, move upward and reach stratosphere. बिल्कुल सही बात है भैया, जो सी एफ सी होता है ये हम रहते हैं कहाँ पे? ट्रोपोस्फीयर में, वहाँ से हम रिलीज करते हैं और वो स्ट्रेटोस्फीयर में पहुँच के हमारे ओजोन को डिप्लीट करता है। Montreal protocol was sign to reduce C O two, नहीं, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल इसलिए साइन किया गया था ताकि ओजोन के डिप्लीशन को कम किया जा सके। सी ओ टू के लिए हम क्योटो प्रोटोकॉल साइन किए थे। Ozone hole is small pore created in tropospheric ozone layer, नहीं, ओजोन होल जो था, अच्छा जानते हो एक बात बताऊं तो ओजोन होल एक्चुअली में होल नहीं होता, ओजोन लेयर जो होता है ना थिन होता है एक्चुअली में, उसमें होल नहीं होता, ओजोन लेयर का थिनिंग होता है, और ये ट्रोपोस्फीयर में नहीं होता, स्ट्रेटो में होता है। ये बताओ ओजोन ले-, हाँ thinning of layer, ozone layer को मेजर करने के लिए कौन सा यूनिट का यूज करते हैं? ओजोन लेयर को मेजर करने के लिए कौन से यूनिट का? डी यू, डॉप्सन लिखो भाई, हाँ ठीक है, डॉप्सन यूनिट, हाँ Dobson unit, D U C U. Okay चलो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं भाई। Jhum cultivation method of afforestation, तीन टर्म होता है भाई, देखो एफॉरेस्टेशन होता है, रिफॉरेस्टेशन होता है, डिफॉरेस्टेशन होता है। तो तीनों का क्लियर कट आइडिया डेफिनेशन आपको पता हो। डिफॉरेस्टेशन का मतलब है कि जंगल का कटाई कर देना, ए एफॉरेस्टेशन का मतलब है कि ऐसे जगह पेड़ लगाना जहाँ पे पेड़ हो ही ना, एफॉरेस्टेशन। और रिफॉरेस्टेशन मतलब ऐसे जगह पे पेड़ लगाना जहाँ पे पहले से पेड़ रहे लेकिन किसी भी कारणवश से वहां से खत्म हो गए हों पेड़, हट गए हों पेड़। समझ गए भाई?
तो यही चीज़ है। झूम कल्टीवेशन मतलब होता है डिफॉरेस्टेशन। झूम कल्टीवेशन का मतलब जानते हो, जैसे वो लोग होते हैं ना, वो लोग यार आ, किसी जैसे कम्युनिटी वाले लोग होते हैं जो इधर उधर घूमते रहते हैं जंगल में, तो वो लोग जाते हैं जंगल की कटाई करते हैं, खेत बनाते हैं, फिर खेती करते हैं, फिर वहाँ से मूव करके दूसरे जगह जाते हैं। हाँ, ट्राइबल, ट्राइबल कम्युनिटी की बात कर रहा था। शिफ्टिंग कल्टीवेशन नहीं, शिफ्टिंग कल्टीवेशन इसे नहीं कहेंगे, हाँ घुमंतु प्रजाति कहेंगे। हाँ हाँ, शिफ्टिंग कल्टीवेशन नहीं कहेंगे, झूम कल्टीवेशन कहेंगे। शिफ्टिंग का मतलब होता है कि आपके पास एक बीघा खेत है तो कभी इस किनारे पे गन्ना लगा रहे हो, दूसरे किनारे पे गेहूँ लगा रहे हो, तो अलग अलग जगह पे खेती कर रहे हो, तो वो शिफ्टिंग होता है। Government of India has introduce a concept to work closely with community to protection and management of forest. तो इसको हम ज्वाइंट फॉरेस्ट मैनेजमेंट कहते हैं, और ये आया था उन्नीस सौ बावन में, 1952 में ये लॉ आया था। ठीक है भाई, चलो अगले पे चलते हैं। Chipko movement is related with conservation of forest in, तो भैया ये टिहरी गढ़वाल था, ठीक है। खेजड़ी का जो ट्री था राजस्थान में, इसको लाइफ लाइन ऑफ राजस्थान भी बोलते हैं, तो टिहरी गढ़वाल से हुआ था, उन्नीस सौ अस्सी में आया था, मुझे चेक करना पड़ेगा एक बार। Joint forest management J F M का, ठीक है। तो टिहरी गढ़वाल से ये चिपको मूवमेंट शुरू हुआ था, ठीक है। एक राजा था, वही कहा था भाई जाओ काट के लेके आओ। नहीं राजा वाला नहीं, राजा वाला तो अमृता देवी बिश्नोई वाला था, उनकी बेटियों को भी मार दिया गया था ना, ये कहानी आप सुने होंगे, ठीक। जो महल बनाना चाहता था भाई लकड़ियों से। चलो अगले क्वेश्चन चलते हैं। झूम कल्टीवेशन लीड्स टू, अभी हमने बात किया झूम कल्टीवेशन करोगे तो जंगल की कटाई होगी, जिससे हो जाएगा डिफॉरेस्टेशन, और डिफॉरेस्टेशन होगा तो बताओ पानी ज्यादा बरसेगा या कम बरसेगा? डिफॉरेस्टेशन होगा तो पानी की बरस कम हो जाएगा ना, रेनफॉल डिक्रीज हो जाएगा। लेकिन लोगों को फिर भी समझ नहीं आता, लोग घर बनाने के लिए खेतों में का पेड़ काट देते हैं। ब्लैक फुट डिजीज, तो ब्लैक फुट डिजीज होता है आर्सेनिक से। एक क्वेश्चन बताओ, ये यहाँ पे दिख रहा है आयल स्पिल्स, तो आयल स्पिल्स को क्लियर करने के लिए हमारे एक इंडियन साइंटिस्ट है जिन्होंने एक बैक्टीरिया को बनाया था, मतलब पेटेंट कराया था, उस बैक्टीरिया का नाम बताओ। स्यूडोमोनास पुडिडा था और उन साइंटिस्ट का नाम था आनंद मोहन चक्रवर्ती, ठीक है, तो ये याद रखना। और मरकरी से होता है मिनीमाटा डिजीज, ये भी जानते हो। अगला क्वेश्चन है over cultivation and unrestricted grazing is the example आप, तो आप कहीं भी एक मान लो थोड़ा सा खेत है, बराबर लगातार खेती कर रहे हो, उसमें कोई भी कंपोस्ट खाद ये सब नहीं डाल रहे हो, तो वो आपका इम्प्रॉपर रिसोर्स यूटिलाइजेशन है। मतलब कोई चीज़ आपके पास ज़्यादा है तो उसको अच्छे तरीके से यूज नहीं करोगे, अपने मनमानी करोगे, तो उसको कहोगे इम्प्रॉपर रिसोर्स यूटिलाइजेशन। अगला क्वेश्चन है ब्लू बेबी सिंड्रोम। तो ब्लू बेबी सिंड्रोम होता है नाइट्रेट की अधिकता से, और नाइट्रेट कहाँ पे रहता है? अभी हमने बात किया था ना कि नाइट्रेट फास्फेट सॉइल में रहता है, तो ये किससे रिलेटेड है? सॉइल पॉल्यूशन से रिलेटेड है। बड़ा बढ़िया क्वेश्चन है ना।
स्क्रीन आप सभी को बढ़िया से विजिबल है? स्क्रीन बढ़िया से विजिबल है? नहीं, वाटर नहीं होगा, एक्चुअली में हम सॉइल कहेंगे, ठीक है। और वा-, वाटर यहाँ पे है भी नहीं, नाइट्रेट सॉइल में रहता है तो सॉइल कहेंगे। हाँ हाँ, ऐसे बढ़िया भी है, यूट्यूब पे भी चला जाएगा। उस दिन तो चार जीबी का हो गया था, लेकिन बहुत सारा सेटिंग मैंने किया तब जाके। मैं चेक करूँगा चंदन एक बार, कंटामिनेटेड वाटर पीने से। यहाँ पे ब्लू बेबी सिंड्रोम है, मतलब नाइट्रेट की बात कर रहा है, तो ये पूछ रहा है कि सोर्स क्या है इस डिजीज का, तो सॉइल से आएगा ना। अगला क्वेश्चन है ग्रीन हाउस गैसेस। तो ग्रीन हाउस गैसेस जो होती हैं, जैसे हमारा सी ओ टू हो गया, अ, और क्या हो गया, एन टू ओ हो गया, वाटर वेपर हो गया, ये सब सी एफ सी। तो ये हमारे जो अर्थ से लॉन्ग वेव इंफ्रारेड रेडिएशन होता है उसको एब्जॉर्ब करती हैं। तो ग्रीन हाउस गैस अगर हमारे धरती पे ना रहे तब भी घाटा है, ज़्यादा हो जाए तब भी घाटा है, हमने आपको बताया था। नहीं रहेगा ग्रीन हाउस गैस ना तो सारा रेडिएशन अर्थ सरफेस से छोड़ के बाहर चला जाएगा, हमारा धरती जो ना बर्फ का गोला बन जाएगा, पूरा एकदम जम जाएगा। अगला हमारा क्वेश्चन है ग्रीन हाउस गैस इमिशन को कम करने के लिए कौन सा प्रोटोकॉल आया, तो भैया ये आया क्योटो प्रोटोकॉल। अगला हमारा क्वेश्चन है, सेलेक्ट करना है आपको इनकरेक्ट स्टेटमेंट। तो I A P Indian atmospheric pollutant नहीं होता। आई ए पी का फुल फॉर्म किसी को पता है? Anyone know about the I A P full form? किसी को पता है आई ए पी का फुल फॉर्म? ये तो नहीं होगा। अरे बताओ भाई, आई ए पी का फुल फॉर्म पता है कि नहीं? क्योंकि देखो यूनेप का जो है यूनाइटेड नेशन एनवायरमेंटल प्रोग्राम होता है, सी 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 का कन्वेंशन ऑन क्लाइमेट चेंज होता है, और ओ डी पी का ओजोन डिप्लीटिंग पोटेंशियल होता है। एक बार हाँ कोई बता दो फिर मैं सबको बता देता हूँ, गूगल कर लेना आई ए पी का क्या फुल फॉर्म होता है। अगला क्वेश्चन है मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल के लिए, मतलब मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल क्यों साइन किया गया, तो ये अभी हमने देखा था ना, ताकि हम जो ओजोन डिप्लीटिंग, नहीं यार ये नहीं होगा अनूप, ओजोन डिप्लीटिंग जो सबस्टेंस है उनको हम कम कर सकें। एजेंडा 21 वो अर्थ समिट से रिलेटेड है भैया, ठीक है। एजेंडा 21 इसमें मतलब, अ, 2021 तक जो दिया गया था कि भैया हम क्या-क्या चेंजेस लाएंगे उसके ऊपर था। स्ट्रेटोस्फीयर में जो हमारा ओजोन लेयर है उसको डिप्लीट करने के लिए कौन सा ऐसा एलिमेंट है जो कैटालिस्ट की तरह काम करता है, तो वो क्लोरीन होता है। जब क्लोरीन वहाँ पे सीएफसी जाता है ना तो वहाँ पे क्लोरीन ऐसे रिलीज होता है अगर, तो वो ना एक चैन रिएक्शन शुरू हो जाता है, वो एक ओजोन को डिग्रेड किया फिर ऐसे करके बहुत सारे को करने लगता है। बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड होता है, गुड इंडेक्स किसके लिए नहीं है, तो देखो ना जैसे ये कहना चाहता है कि इसमें से कौन ऐसा है जहाँ पे मतलब बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड काम नहीं करेगा, ठीक है।
यहाँ पे सॉइल है ही नहीं, सॉइल पोल्यूशन है नहीं, तो वाटर के साथ जाएँगे। ठीक है, इसको मैं देख लूँगा, अगर वाटर और सॉइल दोनों साथ में आता है तो क्या मारोगे, मैं इसे चेक करके बता दूँगा पंकज जी। ठीक है, अब यहाँ पे देखो क्या है कि कह रहा है कि ये जो चार ऑप्शन है इसमें से बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड मतलब किसको ऑक्सीजन की जरूरत नहीं, मतलब ऑक्सीजन चाहे जितना दे दो डिग्रेड होगा ही नहीं। तो देखो डोमेस्टिक हो गया, डेयरी हो गया, शुगर, तो इन इन तीनों को देगो ना ऑक्सीजन तो बैक्टीरिया को डिग्रेडेट कर सकते हैं, लेकिन पेट्रोलियम इंडस्ट्री जो होता है ना इसको बहुत आसानी से डिग्रेडेट नहीं किया जा सकता, तो बीओडी यहाँ पे काम नहीं करेगा। ये क्वेश्चन था। A lake with rich organic waste में रिजल्ट इन, तो लेक जहाँ पे लेक रहेगा ऑर्गेनिक मैटर ज़्यादा रहेगा तो यूट्राफिकेशन होगा, और यूट्राफिकेशन होगा तो वहाँ पे एल्गल ब्लूम होगा, और एल्गल ब्लूम होगा तो मछलियाँ सांस नहीं ले पाएँगी, वो क्या करेंगी, वो मर जाएँगी। तो लास्ट वाला चौथा ऑप्शन सही होगा। Eutrophication of water body leading to killing of fishes is mainly due to non availability of, तो वही वाला था ऑक्सीजन की वजह से भाई। मतलब मुझे एक बात समझ नहीं आता कि देखो ऊपर से लेके नीचे तक अभी तक 20 क्वेश्चन में हमने यूट्राफिकेशन से 4-5 क्वेश्चन कर लिया ना, लेकिन फिर भी ऐसा क्वेश्चन आता है उसी से रिलेटेड रहता है, फिर भी लोग गलत करते हैं। तो गलत इसलिए होता है कि आप शायद पढ़े नहीं हो, तो ज़रूरत है आपको पढ़ने का, मेहनत करने का। हाई वैल्यू ऑफ बीओडी, मतलब अभी हमने ऊपर ये क्वेश्चन देखा था ना, अगर देखो बीओडी ज़्यादा तो वाटर कितना रहेगा, ज़्यादा पॉल्यूटेड, बीओडी कम तो वाटर कम पॉल्यूटेड। ठीक है, यूट्रॉफिक लेक, ओलिगोट्रॉफिक लेक का मतलब समझते हो, यूट्रॉफिक रहेगा तो वहां पे बीओडी ज़्यादा जरूरत रहेगा, अगर ओलिगोट्रॉफिक रहेगा मतलब वहां पे पॉल्यूशन कम रहेगा, तो बीओडी ज़्यादा तो वाटर is highly polluted होगा। समझ गए, इसका क्या होगा, बी होगा, वाटर क्या होगा, हाईली पॉल्यूटेड रहेगा। अगला हमारा क्वेश्चन है Rachel Carson famous book Silent Spring is related to, तो हमने देखा था ना पेस्टिसाइड पॉल्यूशन, डीडीटी जो था एक तरह का पेस्टिसाइड, एल्ड्रीन वल्ड्रीन हो गए बहुत सारे। एक ऐसा ही एक मूवी है रेडिएशन के ऊपर, उस मूवी का नाम गेस कर सकते हो कि ज़्यादा मोबाइल यूज करोगे तो रेडिएशन रिलीज होगा, सारी पंछियां मर जाएँगी। कौन सी मूवी थी भाई? हम्म, हाँ मूवी पूछ रहा, यस इट्स 2.0। ठीक है भाई, चेरनोबिल 1986 में हुआ था ना। आगे चलते हैं। स्क्रबर देखो ना, जैसे पॉल्यूशन को कंट्रोल करने के लिए बहुत, जैसे गाड़ी में से जो आपका धुआँ रिलीज होता है वहाँ पे लेट होता है तो वहाँ पे कैटालिटिक कन्वर्टर लगा दिए। इंडस्ट्री है तो वहाँ पे इंडस्ट्री में जो पार्टिकुलेट मैटर रिलीज हो रहे हैं वहाँ पे इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर लगा दिए। जितना मैं आसानी से कह रहा हूँ कि लगा दिए ना, इतना आसान होता नहीं है। छोटे मोटे कंपनियों में इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर लगा नहीं सकते हो, बहुत महँगा आता है और बहुत बड़ा मशीन होता है। जितना जगह में कंपनी रहेगा ना उस, मतलब उसका बहुत जगह रहेगा लेगा। तो मतलब ऐसा कोई पॉल्यूटेंट जहाँ पे सल्फर डाइऑक्साइड है तो वहाँ पे स्क्रबर का यूज करते हैं, वहाँ पे लाइम वाइम का यूज करते हैं, तो सल्फर डाइऑक्साइड को पकड़ लेता है। ठीक है भाई, ठीक है, चलो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। A location with luxuriant growth of lichen. तो देखो भैया लाइकेन जहाँ पे ग्रो होगा वहाँ पे समझ लेना बहुत अच्छे जगह पहुँच गए हो आप, ठीक है। लाइकेन ऐसे जगह पे ग्रो होता है जहाँ पे पॉल्यूशन बहुत ही कम होता है, ना के बराबर होता है। अच्छा, केचुआ किसका इंडिकेटर है? अगर कहीं मतलब कहीं पे आपको केचुआ देखा जा रहा है तो वो किसको इंडिकेट करता है? केचुआ, अरे अर्थवर्म, सॉइल के फर्टिलिटी को। हाँ, तो ऐसे बहुत सारे इंडिकेटर चीजें हैं। तो ऐसे ही अगर कहीं पे, अच्छा ये लाइकेन की बात करें तो लाई, यार लाइकेन मसाले में यूज होता है क्या? ये जो हम गरम मसाला यूज करते हैं उसमें लाइकेन रहता है क्या? एक दिन मैं ऐसे ही चाय बना रहा था सुबह, तो मैं उसमें से इलायची लेने गया तो वहाँ पर मुझे फोलियोज लाइकेन मिला। अब मुझे तो लाइकेन ही लग रहा था, रहता है ना? हाँ, सिफेलिया फेलिया काफ़ी प्रोमिनेंट था, तो मैं कहा यार मसाले में ये लोग लाइकेन यूज कर रहे हैं। चलो ठीक है, अगला क्वेश्चन है global warming can control by. तो ग्लोबल वार्मिंग को कंट्रोल करना चाहते हो तो आपको रिड्यूस डिफॉरेस्टेशन को रिड्यूस करना पड़ेगा और जो भी आप कोयला पेट्रोल डीजल का यूज कर रहे हो उसको कम करना पड़ेगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? फोर हो जाएगा ये वाला, ये वाला ऑप्शन, ठीक है। तो मतलब जंगलों की कटाई कम करो। ग्लोबल वार्मिंग, अरे भाई आप तो समझ ही सकते हो इस बार कितना टेम्परेचर गया हमारे इधर, जहाँ पे मैं रहता हूँ वाराणसी में सैंतालीस, छियालीस, सैंतालीस तक हाईएस्ट था, और भाई आप जानते हो पचास प्लस भी कहीं पे गया हुआ था। तो ग्लोबल वार्मिंग जो है बहुत बड़ा कंसर्न है भैया, गर्मी तो जितना ज़्यादा हो सके पेड़ लगाओ, ठीक है, और जो फॉसिल फ्यूल है उसका कम से कम यूज होगा। क्या करें भैया, पर्सनल मैसेज करते हैं क्लास के बीच में। हाँ, एक लोग के यूज करने से, अरे भैया तो मैं मना थोड़ी ना कर रहा हूँ कि बाइक मत चलाओ। <laughs> चलो आगे चलते हैं। Which of the following is wrong statement? Green, green house gas is the natural phenomena. तो ये तो बिल्कुल सही बात है, ग्रीन हाउस गैस जो होता है नेचुरल फेनामेना होता है भैया आपका, ठीक है। Eutrophication is a natural phenomena in fresh water body, ये भी सही है। Most of the forest have been lost in tropical area, तो बहुत सही बात है। Ozone in upper part of atmosphere is harmful to the animal. तो ये जब आप देखेंगे चीज तो ओजोन दो तरीके का होता है हमारा, एक होता है गुड ओजोन और एक होता है हमारा बैड ओजोन। हाँ हाँ यही वाला था लाइकेन मसाले के अंदर, कौन सा है? तो एक होता है गुड ओजोन और एक होता है बैड ओजोन। तो गुड ओजोन जो होता है स्ट्रेटोस्फीयर में होता है, वो हमारे लिए बढ़िया होता है, लेकिन एक बैड ओजोन होता है ना, अगर वही ओजोन आ जाए आपके ट्रोपोस्फीयर में तो हमारे लिए पॉल्यूटेंट की तरह काम करेगा, ठीक है भैया। In which area where DDT has been used extensively the population of bird decline significantly because. तो देखो वही मतलब है, हमने बताया था ना, तो Many of bird egg laid did not hatch, यही होगा दूसरा वाला, मतलब बहुत सारी पंछियां तो अंडे देंगी लेकिन वो अंडे में से बच्चे निकलने से पहले ही अंडे फूट जाएंगे, क्योंकि वहाँ पे कैल्शियम मेटाबॉलिज्म जो है वो बेकार हो चुका है। ठीक है भैया, अगला क्वेश्चन है बैड ओजोन। अभी हमने बात किया था ना गुड ओजोन स्ट्रेटोस्फीयर में, और बैड ओजोन कहाँ पे होता है, ट्रोपोस्फीयर में होता है। ट्रोपोस्फीयर जहाँ पे हम रहते हैं भाई, ये हमारा ट्रोपोस्फीयर है। Anyone can define biosphere? Biosphere को डिफाइन करो कोई, टाइप करो भाई, बायोस्फीयर को कैसे कहोगे? What do you mean by the biosphere? Biosphere को बताओ जल्दी, फिर हमारा लास्ट क्वेश्चन। अच्छा हो तो गया क्वेश्चन यार। हाँ भाई, जहां तक the area up to which living organism can found, मतलब एटमॉस्फेयर, लिथोस्फीयर, हाइड्रोस्फीयर, जहां तक कोई लिविंग ऑर्गेनिज्म मिल सकता है उसको हम बोलते हैं बायोस्फीयर। ठीक है भाई, द कॉमन एरिया ऑफ, हाँ बिल्कुल सही बात है चंदन। तो इस तरीके से हमने क्विज किया इन्वायरमेंटल बायोलॉजी, तो बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन थे आपका। अगर इकोलॉजी से क्वेश्चन आएगा तो यहाँ से दो तीन क्वेश्चन फंस जाएंगे। तो रिकॉर्डिंग पहले आप बाईस मिनट का हुआ है। और कोर्स देखो भाई दिख रहा होगा, जिनको आना होगा आ जाएगा। माइक्रोबायोलॉजी का आज से लेक्चर हमने दिया, एक घंटे का आज का लेक्चर था।